वेलकम फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप देखेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ टेप्स के बारे में। ओके, क्योंकि हम लोग बहुत टाइप टेप्स यूज करते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा आ, कौन सा टेप आप हैंड टेप के लिए यूज करेंगे, कौन सा टेप सॉफ्ट मेटल के लिए यूज करेंगे, कौन सा टेप आप ब्लाइंड होल के लिए यूज करेंगे, कौन सा टेप ओपन होल के लिए यूज करेंगे, और कुछ टिप्स कौन सा टेप कौन सा कौन सा पर्पज के लिए यूज करेंगे उसके बारे में भी बताऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है angle, tape angle. Tape angle most important है। आप देख सकते हो 90 डिग्री से कम 90 डिग्री और 90 डिग्री से ज़्यादा उसका टेप एंगल रहता है। तो पहले एक एग्जांपल देखेंगे, नेक्स्ट टेप एंगल के बारे में देखेंगे। मान लीजिए ये आप स्क्रैप आप पाउडर मान लो और आपका जो एंगल, जैसे भी एंगल, वो है आपका टेप का एंगल, वो है पहला वाला जो आपका 90 डिग्री से कम, मीन्स आपका स्क्रैप नीचे की तरफ आया। अभी टेप एंगल 90 डिग्री से ज़्यादा रहेगा तो आपका स्क्रैप ऊपर की तरफ जाएगा। ओके, और और एक है टेप एंगल अगर 90 डिग्री रहेगा तो दोनों तरफ स्क्रैप आएगा, ऊपर और नीचे। देख लीजिए एग्जाम्पल अच्छी तरह से। हम कंपेयर करेंगे टेप एंगल के साथ, आप देख सकते हो 90 डिग्री से कम रहेगा तो वो पाउडर नीचे की तरफ आएगा, लेकिन वो डिफरेंट टाइप का आपका टेप जानना पड़ेगा आपको। यहाँ पे देख सकते हो स्ट्रेट फ्लूट, स्पायरल फ्लूट और spiral point, three type of tapes. Okay, और एक बार देख लीजिए straight flute, spiral flute, spiral point. Okay, तो उसका कंपेयर करेंगे तो आप स्पायरल पॉइंट में क्या होगा, आपका जो एंगल है उसका कम है और वो नीचे की तरफ आएगा। स्पायरल फ्लूट में आपका एंगल ज़्यादा है, वो ऊपर तरफ जाएगा। और स्ट्रेट फ्लूट, स्ट्रेट फ्लूट में आपका दोनों तरफ जाएगा, नीचे और ऊपर। ओके, कंपोनेंट्स देखेंगे तो यहाँ पे एक ब्लाइंड हॉल है और एक ओपन हॉल है, लेकिन दोनों का हॉल में टेपिंग करना है, तो कौन सा टेप कौन सा हॉल के लिए यूज करना है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको डिसाइड करना पड़ेगा कोई भी प्रोग्रामर ऑपरेटर के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हो 90 डिग्री से ज़्यादा रहेगा तो हमारा स्क्रैप उसका ऊपर तरफ जाएगा और 90 डिग्री से कम के आपका स्क्रैप नीचे तरफ रहेगा। ओके, एक तो हम लोग एंगल देख लिया डिफरेंट टाइप ऑफ टेप के लिए, और एक है chamfer angle. Okay, chamfer angle means आपका कितना थ्रेड स्टार्टिंग से कम रहेगा, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका डिफरेंट टाइप ऑफ टेप के लिए। यहाँ पे देख देख लीजिए आप, ब्लॉक टेप के लिए आपका चैम्फर एंगल 4 टू 5 रहता है, टेपर टेप के लिए 8 टू 9 रहता है, और एक आपका बॉटमिंग टेप, बॉटमिंग टेप के लिए आपका 1 टू 2 रहता है। ओके, एग्जाम्पल के लिए एक कंपोनेंट्स लेंगे, उसमें एक ब्लाइंड हॉल को हमको टेप करना है, थ्रेड करना है, और उसमें उसका थ्रेड का डेप्थ दिया है 0.7 इंच, फुल थ्रेड मानना है। तो यहाँ पे हम लोग कौन सा टेप यूज करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग अगर यूज करेंगे ब्लॉक टेप तो उसका फुल थ्रेड मेंटेन नहीं होगा क्योंकि उसका एंगल ज़्यादा रहता है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग बॉटमिंग टेप यूज करेंगे।
बॉटमिंग टेप यूज करने से हमारा जो 0.75 इंच डेप्थ है वो मेंटेन हो जाएगा। बट और एक प्रॉब्लम क्या है, बॉटमिंग टेप यूज करेंगे लेकिन कौन सा फ्लूट वाला वो इंपॉर्टेंट रहे। Okay, spiral flute bottoming tape use करेंगे क्योंकि स्पाइरल फ्लूट बॉटमिंग टेप में आपका स्क्रैप वो बाहर जाएगा। इधर आप देख सकते हो स्पाइरल फ्लूट बॉटमिंग टेप में आपका स्क्रैप नहीं है, but straight flute bottoming tape में आपका यहाँ पे स्क्रैप उसका अंदर रहेगा, ब्लाइंड होल का अंदर, और इस ये प्रॉब्लम से आपका टेप ब्रोकन हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोग को पता चल गया कि ब्लाइंड होल के लिए spiral flute bottoming tape use करेंगे, but as compare other tape spiral flute bottoming tape is not stronger. Okay, wear out हो जाता है, फास्टर वेयर आउट और वीकर ऑफ इट्स कोर, उसका कोर बहुत वीक होता है। आज कंपेयर करेंगे स्पाइरल पॉइंट के साथ। वीडियो को अच्छा तरह से देख लीजिए क्यों स्ट्रांग नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग टेप के बारे में थोड़ा जान लिया, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट है कौन सा टेप यूज करेंगे, कौन सा हॉल के लिए, ओके, और कौन सा मटेरियल के लिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कोई भी ऑपरेटर और प्रोग्रामर के लिए। चलिए देखेंगे कंक्लूजन। पर चैम्पर एंगल देखेंगे तो आपका three types different different depth आया, और एज पर टेप देखेंगे three types straight flute, spiral flute और spiral point. Okay, as per my opinion blind hole hard metal के लिए यूज करेंगे स्ट्रेट फ्लूट बॉटमिंग टेप, और सॉफ्ट मेटल के लिए वो भी blind hole spiral flute bottoming tape use करेंगे, और ओपन हॉल के लिए straight flute block tape use करेंगे। स्ट्रेट फ्लूट ब्लॉक टेप हम लोग हैंड टेप के लिए भी यूज कर सकते हैं। Okay, next video forming tape का ऊपर लेकर आऊँगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलेगा और लाइक शेयर कर लेना जरूर। Thank you friends.